नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का दिन है और माँ लक्ष्मी हर कोई चाहता है कि वो प्रसन्न हो और उनके पास सदा के लिए रह जाए, पर माँ लक्ष्मी चंचला हैं, ये तो सबको पता है। और जो व्यक्ति खुले हाथों से धन खर्च करता है वहाँ तो लक्ष्मी रहती ही नहीं। तो लक्ष्मी संभालने की वस्तु है। लक्ष्मी को अगर आप संभाल के रखें तो यकीनन बरकत होती रहेगी। अब माँ लक्ष्मी की बहुत सारे घर में क्या होता है ना, खड़ी वाली तस्वीर मुद्रा में कैलेंडर है लगा दिए, तस्वीर है लगा दिए, भूल कर भी ना करे, वरना माँ लक्ष्मी खड़े खड़ आएँगी और खड़े खड़ चले जाएँगी। इसलिए जब भी आप उनकी तस्वीर लगाते हैं ना, बैठी भी हो और एकदम से गुलाबी कमल के पुष्प पर हाथों से धन गिर रहा हो एक पात्र में, ऐसी तस्वीर या मूर्ति रखें तो बेहतर होगा। तो आज हम बात कर रहे हैं कि जीवन में अगर धन की चाहत है तो अपने पर्स में ऐसा क्या रखें कि माँ लक्ष्मी आपके पास रहे। देखिए, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, भगवान के तस्वीर लगाते हैं अपने पर्स में, तो हम ऐसा सलाह नहीं देंगे। आप फैमिली फ़ोटो लगाइए पर भगवान को मत लगाइए, क्योंकि आप नॉनवेज वगैरह भी खाते होंगे तो थोड़ा सा संभलिए। देखिए, आप क्या रखेंगे ना, एक पीले कागज़ पर लाल रंग के सिंदूर से हनुमान जी के चरणों का सिंदूर हो तो अति उत्तम, स्वस्तिक बना लें, इसको रखिए, तमाम विपत्तियों से बचे रहेंगे, सुरक्षित बने रहेंगे। अगर आप भगवान श्री कृष्ण के सबसे पसंदीदा मोर पंख इसको रख लेते हैं अपने पर्स में, तो क्या होता है ना, बरकत बनी रहती है। किसी तरह का नज़र दोष वगैरह से आप मुक्त रहते हैं, आपके ऊपर किसी तरह कोई तांत्रिक क्रियाएं असर नहीं करती। और ख़ासकर आपके घर में बच्चे हैं तो उनके पॉकेट में, पर्स में ज़रूर मोर पंख दीजिए, उनके बैग में ही रख दीजिए। धन एक ऐसी चीज़ है जिसकी चाहत हर किसी को है। कई बार होता है पैसे ज़्यादा नहीं टिक पाते, बस ये आप जान लें, हर कोई चाह रहा है कि सुबह कमाएं तो शाम तक भी पैसा टिका रहे। समस्याओं से निपटने के लिए एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। क्या करेंगे, एक पीपल का पत्ता ले लीजिए। हिंदू धर्म में पीपल और तुलसी दोनों ही बहुत ज़्यादा पूजनीय है और वास्तुशास्त्र में ऐसा कहा गया है, अगर पर्स में आप एक पीपल का पत्ता रखते हैं अभिमंत्रित कैसे करेंगे, पीपल के पत्ते पर आप हनुमान जी के चरणों से लिखिए श्रीं। इसके बाद हनुमान जी के चरणों में रखकर धूप दीप दिखाइए, हल्का सा उसको सूखने दीजिए, एक दो चार दिन लगेगा। इसके बाद पर्स में रख लें, हर एक महीने में इसको चेंज करें। आप देखिएगा ज़रूरत के समय धन रहेगा, खर्च नहीं होंगे सारे। चावल अक्षत यानी बिना टूटा हुआ चावल पहले तो आप माँ लक्ष्मी को अर्पित करें, एक चुटकी उठाकर अपने पर्स में रख लें, अनचाहे खर्चे नहीं होंगे, बेवजह के खर्चों से आप बचे रहेंगे। अगर आपके घर में चांदी का सिक्का है तो अच्छी बात, नहीं तो मार्केट में एक ग्राम दो ग्राम के भी आते हैं, वो सील रहता है, तो उसको भी आप अपने पर्स में रख सकते हैं। छोटा सा है, क्योंकि चांदी का सिक्का माना जाता है आपके मन को शांत रखता है।
वैसे आप चाहें तो चांदी का स्वस्तिक भी गले में धारण कर सकते हैं, इससे भी धन की बरकत बनी रहती है। अगर लाल रंग का एक कागज़ पर अपनी इच्छा, अपनी मनोकामना लिखकर अपने पर्स में रखें मोड़कर, तो इससे भी आपकी इच्छा पूरी होती है। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।